असले मुलेकूम दोस्तों आसाम केसी चैनल पर आप सो भी क्या हर्दिक स्वागत है दोस्तों आज वीडियो में आप लोग को बता हूँगा कि रैबिट्स और हर्स में क्या क्या अंतर है दोस्तों आप लोग माने या ना मने रैबिट्स और हर्स पूरी तरह अलग प्रजतिया है लेकिन एक ही परिवर्ट से बिलोंग करता है रैबिट्स और हर्स की शरीक बनावाट यहां तक की जिबन शेली में भी महत्तपुर्णा अंतर है तो चाली दोस्तों आज हम जानते है रैबिट्स और हर्स में क्या क्या अंतर है जनम के समय से ही अलाग होते हैं बेबी रैबिट्स को कीटेंस और बानिस कहा जाता है लेकिन दोस्तों जो हर्स का बच्चे है उन बच्चे को लेवरेट्स कहा जाता है दूस्तो रेबिट के बच्चे जब जनम होते हैं उस वक उन बच्चों का आखे टोटली बंध होता है वो बीना बालो का होता है और उन बच्चे का आखे एक से दो हक्ते के अंदर ओपन हो जाता है लेकिन जो हर्स का बच्चे है वो बाल और दृष्टी के साथ पैदा होते ह और जनम के एक गंटे के भीतर अपने आप चाल सकते हैं दोस्तो रेबिट के जो गेस्टेसिन पिरियर्ड है वो एक्षिली आठेस से 32 दिन होता है लेकिन जो हर्स से हर्स के गेस्टेसिन पिरियर्ड 42 दिन तक लास्टिंग करता है रेबिट्स और हर्स अलग-अलग खैदो खाता है जबकि खर्गोष नरम खास और सबजेया जैसे की गजर ये सब कुछ पसंद करता है लेकिन जो हर्स से वो सक्थ साल और टहनिया खना पसंद करता है जबकि रेबिट्स के फार है वो पूरी साल एक ही रहता है जबकि खर्गोष अपने घर को बिल के आंदर बिल बना के रहता है और जब बच्चे देने के समाए होता है उस वक्ट बिल के आंदर घोसला बनाते है और उस बिल में बच्चे को जनम देता है लेकिन उसे जो हार्स है, वो जामेन के उपर घर बनाते है, बच्चे जने के समय जामेन के उपर ही गोसला बनाते है उनके अलग-अलग रहांसान के वज़ा से रबीट्स और हार्स, खत्रे के पूरती अलग तरह से प्रतिक्रिया करते है खरगोष शिगरी पशोर से सिपने के लिए बिल के अंदर चाले जाते हैं लेकिन उसे जो हार्स है वो खत्र से बसने के लिए वो अपने लंबे मजबूत फिसले पेरों को उपयोग करते हैं दोस्तो रैबिट्स को पेट्स बनाया जा सकता है लेकिन इस जो हर्स है वो जंगली ही रहता है या जंगली में उनके बेबाहर को दर्शाता है दोस्तो आप सबको पता है रबिट्स और सोशल इनिमेल खरगोष सामाज एक प्रानी है वो गुरूप में रहना पसंद करता है लेकिन दोस्तो हर्स है वो अधिक एक्षा समाएं अकेले बिताता है सिर्फ मेटिंग के समाएं जोड़ा बनता है दोस्तो यह था कुछ डिफरें को दा हफेज